द्वादश के बच्चों का सांख्यिकी के इस 11 जुलाई 2020 के वीडियो लेक्चर में स्वागत। संचयी बारंबारता वक्र, Cumulative frequency curve, ओगाइव जिसे हम बोलते हैं, आज हम पढ़ने वाले हैं। देखिए, बारंबारता सारणी में वर्गों की जो उच्च सीमाएं होती हैं उनको भुज यानी कि एक्स एक्सिस पे, और जो संचयी बारंबारताएं होती हैं उनको हम वाई एक्सिस पे यानी कि वर्टिकल जो एक्सिस होती है उस पर बिंदु आलेखन के माध्यम से उन्हें आ, हम एक वक्र रेखा से मिला देते हैं और इसी को हम संचयी बारंबारता वक्र बोलते हैं। आ, सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि संचयी बारंबारता वक्र बनाने के लिए जो आंकड़े दिए गए होते हैं उनसे सबसे पहले आप एक संचयी बारंबारता सारणी तैयार करते हैं। उसके बाद ग्राफ पेपर पर दो रेखाएं एक दूसरे से 90 अंश का कोण बनाते हुए अर्थात क्षैतिज रेखा और ऊर्ध्वाधर रेखा खींचते हैं। क्षैतिज रेखा और ऊर्ध्वाधर रेखा का तात्पर्य यहाँ पर इससे है कि आपने एक ऐसी रेखा खींची और एक ऐसी रेखा खींची, ठीक है। ये एक्स एक्सिस होता है और ये वाई एक्सिस होता है, ठीक, यही इन्होंने कहा है। ये नब्बे अंश का डिग्री होता है ना, तो ये वही बात इन्होंने कहने की कोशिश की है। तो एक क्षैतिज और एक ऊर्ध्वाधर रेखा, क्षैतिज रेखा को एक्स, क्षैतिज यानी कि हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल रेखा यानी कि पड़ी हुई रेखा, इसको एक्स एक्सिस बोलते हैं, और जो खड़ी हुई रेखा होती है ऊर्ध्वाधर रेखा, उसको वाई अक्ष या वाई एक्सिस बोलते हैं। एक्स अक्ष पर हम वर्ग अंतराल वगैरह लेते हैं यहाँ पे, जैसे 10 20 30 40 लेना है तो हम यहाँ पर 0 फिर 10 फिर 20 फिर 30 ऐसे लेते चले जाएंगे, और वाई अक्ष पे हम संचयी बारंबारता यहाँ पर लेते हैं, ठीक है। उसके लिए हमें संचयी बारंबारता सारणी पहले से बना लेनी होती है। फिर आपके जो भी आ, वर्गों के उच्च सीमा और जो संचयी बारंबारता के कॉम्बिनेशंस आएंगे उन पे आप डॉट लगाते चले जाएंगे और इन डॉट्स को आप मिला देंगे फ्री हैंड से, तो यही आपका संचयी बारंबारता वक्र कहलाता है। ये कोई बहुत ख़ास चीज़ नहीं है, ध्यान से देख लीजिए। उदाहरण नंबर 5 से वर्ग अंतराल दिए गए हैं और बारंबारताएं दी गई हैं। सबसे पहले हम वर्ग अंतराल और बारंबारता वर्टिकली लिख लेते हैं और फिर हमने बारंबारताओं को संचयी बारंबारता में कन्वर्ट कर लिया है। कैसे? सबसे पहली बारंबारता जो होती है वही संचयी बारंबारता में लिख ली जाती है। फिर 2 में प्लस किया जाता है 3 को, तो जो बन के आता है वो हो जाता है 5। ऐसे ही 5 में प्लस किया जाता है 4 को तो आ जाता है 9, 9 में प्लस करते हैं 6 को तो आ जाता है 15, प्लस 8 23, प्लस 10 33, प्लस 5 38, प्लस 2 40। तो ये आपकी संचयी बारंबारता हो गई है। आप जो भी टोटल यहाँ आता जाए उसमें अगली बारंबारता को जोड़ते चले जाइए।
ठीक है, और इस तरह से संचयी बारंबारता बन जाएगी। तो अगर आप संचयी बारंबारता बना चुके तो अब आप ये समझ लीजिए कि जो वर्ग अंतराल हैं इनकी उच्च सीमाएं ले लीजिए। उच्च सीमा जैसे यहाँ पे है दस, तो पहला कॉम्बिनेशन दस और दो का बनेगा, दूसरा कॉम्बिनेशन बीस और पाँच का बनेगा। तो इसे ऐसे लिख लिया गया है कि उच्च सीमाएं दस बीस को एक्स अक्ष पर और संचयी बारंबारताओं को हम देंगे तो पहले दस दो बनेगा, फिर बीस पाँच बनेगा, फिर तीस नौ बनेगा। ये कैसे बना, देखिए तीस और इसके आगे नौ है, चालीस के आगे पंद्रह है। तो ये कॉम्बिनेशंस हैं। ये कॉम्बिनेशन आप कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, ऐसे है, नीचे हेडिंग जरूर डालिए कि आपने संचयी बारंबारता वक्र बनाया है। फिर उसके बाद में एक ग्राफ पेपर मान लेते हैं, ये पूरा आपका ग्राफ पेपर है। तो इस ग्राफ पेपर पे आपने थोड़ी सी जगह छोड़ के कि इधर आप संचयी बारंबारता लिख सकें, नीचे आप अंक लिख सकें, किसी छात्रों के अंक हैं। तो आपने एक वर्टिकल लाइन खींची और एक फिर दूसरी लाइन खींच दी। ये दोनों लाइनें जो आपने खींच दी हैं, इन लाइंस को, इसको आप वाई एक्स एक्सिस बोलते हैं और इसको एक्स एक्सिस बोलते हैं, अक्ष या एक्सिस, ई एक्स आई एस, ठीक, ए एक्स आई एस. तो अब आपने यहाँ पे लिख लिए ज़ीरो के बाद फिर दस, बीस, तीस, चालीस, जितने भी वर्ग हैं अस्सी तक वो लिख लिए। संचयी बारंबारता आपकी कहाँ तक जाती है, ये चालीस तक गई है। तो आप पाँच पाँच का डिफरेंस लेते हुए एक सेंटीमीटर बराबर पाँच, यहाँ पे स्केल लिखना चाहिए। यहाँ क्या लिखना चाहिए, पैमाना। एक्स अक्ष पर एक सेंटीमीटर बराबर दस अंक। फिर लिखना चाहिए वाई, ऊपर लिखेंगे वाई अक्ष पर क्या लिखेंगे, एक सेंटीमीटर बराबर पाँच संचयी बारंबारता। ये इन्होंने नहीं लिखा, आप लिखेंगे, ठीक है। यहाँ लिख लेना चाहिए, ऊपर जो ये जगह खाली रहती है, क्या लिखेंगे, वाई अक्ष पर एक सेंटीमीटर बराबर पाँच संचयी बारंबारता, समझ गए। और एक्स एक्सिस पे क्या लिखेंगे, अभी मैं बता चुका हूँ, एक्स एक्सिस पे एक सेंटीमीटर बराबर दस अंक। तो इस तरह से ये यहाँ पे लिख लिया जाएगा, ओके। आ, अब आप कॉम्बिनेशन देखिए, दस के आगे क्या था, दो था ना, तो आप देखिए पाँच ज़ीरो, अगर आप ध्यान से मेरी बात देख लें इसे, यहाँ पे आपको चाहिए दो। आप जानते हैं कि ये ज़ीरो से पाँच है, तो इसके ठीक बीच में यहाँ पे कहीं ढाई होगा, उसके थोड़ा सा नीचे यहाँ दो होगा। और जब आप ग्राफ पेपर देखते हैं तो उसमें बाकायदा जो है यहाँ पे छोटे-छोटे मिली सेंटीमीटर दिए गए होते हैं। तो उसमें अगर आप गिन लेंगे तो अगर ये एक सेंटीमीटर है तो ढाई आपका कहाँ होगा, जहाँ पाँच पे होगा, तो इसका मतलब है दो कहाँ होगा, जहाँ चार होंगे, क्योंकि यहाँ पे दस दस जो खाने हैं उनको आपने पाँच माना है, तो अगर आपको दो चाहिए तो चार गिन लीजिए नीचे से, और ये दो के बराबर हो जाएगा। तो आपने देखा कि दस के आगे दो चाहिए तो इसके ठीक चलेंगे बराबर डॉट लगाते हुए, और यहाँ पे एक आप डॉट लगा लेंगे।
बीस में पाँच था तो बीस के ऊपर आप जाएंगे और पाँच के ठीक आगे डॉट लगाते हुए यहाँ पे एक आप डॉट लगा लेंगे, ठीक है। फिर तीस के आगे दस था तो यहाँ एक डॉट लगा लिया क्योंकि ये इसके ठीक सामने है, नौ था सॉरी, तो नौ दस के एक अंक नीचे है, तो देखिए नौ के एक अंक थोड़ा सा नीचे से डॉट लगाते हुए यहाँ पे आपने एक बड़ा डॉट लगा लिया। इसी तरह से चालीस का कॉम्बिनेशन पंद्रह था और पचास का कॉम्बिनेशन। अब आप क्या करेंगे, यहाँ से आप लेते हुए इन डॉट्स को आपस में मिलाते चले जाएंगे, बस यही आपका ओगाइव या संचयी बारंबारता वक्र होगा। बस इतनी सी बात है, कोई ऐसा रॉकेट साइंस ये नहीं है। ओके, देखिए पैमाना कैसे लिखते हैं, ऊपर नहीं लिखा था इन्होंने तो इन्होंने नीचे लिख के दिखा दिया, या आप ऊपर ही लिख लेंगे बेहतर होगा। एक्स अक्ष पर पाँच छोटे खाने बराबर दस अंक, एक छोटा खाना बराबर दो अंक, ये सब में लिखने की ज़रूरत नहीं है। अच्छा ये पांच जो छोटे खाने हैं ये बेसिकली दस अंकों के बराबर हैं। वाई एक्सिस पे क्या है, दस छोटे खाने बराबर दस संचयी बारंबारता, बस बात इतनी सी हो गई। ठीक है, तो इस प्रकार वर्ग अंतराल और संचयी बारंबारता से बिंदुओं की स्थिति की जानकारी ग्राफ ग्राफ पेपर पर अंकित हो जाती है और इन्हें जब आप मिला देते हैं मुक्त हस्त द्वारा यानी कि फ्री हैंड से, तो ये संचयी बारंबारता वक्र कहलाता है। इसी को हम थोड़ा सा एक और उदाहरण से प्रैक्टिस करते हैं। वर्ग अंतराल और बारंबारताएँ दी गई हैं। वर्ग अंतराल जीरो से दस से लेकर के नब्बे से सौ तक हैं। आ, हम इन्हें लिखते चले जाएंगे नीचे तक, फिर उनकी बारंबारताएं लिख ली। अब इसमें आप सारे बच्चे ज़रा सा बताएं कि क्या आप इसकी संचयी बारंबारता निकालने की स्थिति में हैं। मैं फिर से बता देता हूँ, तीन, तीन प्लस छः नौ, नौ प्लस बारह इक्कीस, बारह प्लस सत्रह अड़तीस एंड सो ऑन। ये बारंबारताएँ, संचयी बारंबारता अंतिम जो होगी वो कुल बारंबारताओं का, यानी कि अगर आप इन्हें एफ बोलते हैं और इसे क्या बोलते हैं, क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी यानी कि सी एफ, ये क्या है, सी एफ। तो जो सिग्मा एफ होता है वो उतना ही आएगा जितने की लास्ट क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी होगी, क्योंकि ये इन सब का जोड़ ही तो है ये वाला। तो 108 इसका सिग्मा एफ होना चाहिए। हालांकि अभी इसकी ज़रूरत नहीं, लेकिन ये मैंने आपको बता दिया। इसको कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, देखिए हमने कॉम्बिनेशन ले लिए, पहले वर्ग अंतराल का उच्च सीमा 10 है और बारंबारता संचयी बारंबारता है 3, तो हमने 10 3 बना लिए। यहाँ 20 में 9 है तो हमने 20 9 बना लिए। तो अब बस आपको क्या करना है कि 10 पे आप जाएंगे और 3, यहाँ पे अगर 10 और 0 के बीच में 5 हैं तो 5 के थोड़ा नीचे 3 होगा, यहाँ डॉट लगाते हुए 10 के ठीक ऊपर आप चले इस लाइन पे और यहाँ एक आपने डॉट लगा लिया। 20 के आगे 9 है तो 9 पे लगा लिया। 30 के आगे इनकी शायद संख्या 22 है समथिंग, तो यहाँ 22 या 21 जो भी है वो लगा लिया। इस तरह से डॉट लगा करके फिर आप इन्हें मिला देते हैं फ्री हैंड से और ये आपका बन जाता है उगायु। ठीक है, संचयी बारंबारता वक्र के उपयोग क्या है, हम क्यों बनाते हैं? जब हम बन, जो है बारंबारता वक्र बना ही चुके तो हम इसे क्यों बनाते हैं?
देखिए, जब संचयी आंकड़े जब आंकड़े संचयी बारंबारता के रूप में दिए जाते हैं तो हम उनसे संचयी बारंबारता वक्र बना सकते हैं, पहली बात। दूसरा, संचयी बारंबारता वक्र से किसी बिंदु से ऊपर या नीचे कितने आंकड़े हैं इसकी गणना करना बहुत आसान हो जाता है। एक ही आरेख पर दो या दो से अधिक आवृत्ति वितरण वाले समूहों को प्रदर्शित किया जा सकता है। इस प्रकार इन आवृत्ति वितरण वाले समूहों को प्रदर्शित किया जा सकता है तथा इन आवृत्ति विवरणों की आपस में तुलना भी की जा सकती है एक ही आरेख पे। जैसे एक में आपने कुछ कॉम्बिनेशंस ले लिए और ये एक ऐसे बन गया, दूसरे में आपको कुछ कॉम्बिनेशंस कुछ इस तरह से मिले, तो इनको मिलाते हुए आप ये बनाएंगे। अब इन दो श्रेणियों की आपस में आप तुलना कर सकते हैं उनके बारंबारताओं की। संचयी बारंबार बारंबारता वक्र से अधिक संचयी बारंबारता वक्रों द्वारा उनकी मध्यिकाओं, चतुर्थांशों और दशांशों की तुलना की जा सकती है। बिल्कुल, ये इसका उपयोग है। संचयी बारंबारता वक्र की सीमाएं क्या हैं? इसकी पहली सीमा है कि संचयी बारंबारता वक्र अथवा वक्रों द्वारा व्याख्या करना थोड़ा कठिन है, यह कार्य विशेषज्ञ ही कर पाते हैं। दूसरा, इनके आधार पर की गई व्याख्याएं अनुमानित होती हैं, शत प्रतिशत सही नहीं हो पाती। एक और आता है अंतिम इसमें रेखा चित्रों में कालिका चित्र, इसे भी हिस्टोग्राम ही बोलते हैं। कालिका काल से बना है, काल अर्थात समय, लेकिन समय के अलावा इसमें समय सरणी के अलावा स्थान सरणियाँ या हिस्टोरिकल, देखिए हिस्ट्री तो इतिहास से समय से ही रिलेटेड है, लेकिन स्थान जो है वो ज्योग्राफी से रिलेटेड है, लेकिन समय और स्थान सारणियाँ कालिका चित्र के माध्यम से दिखाई जाती हैं। एक उदाहरण आप इसका देख सकते हैं, ये एक नंबर में आ सकता है या बहुविकल्पी में आ सकता है कालिका चित्र। उदाहरण नंबर सात जो है वो पूरे में आ सकता है, या पाँच नंबर जो आपका दस नंबर का सवाल होता है उसमें पार्ट में आ सकता है। ऐसे सवाल भी आते हैं कभी-कभी जब ट्रिकी क्वेश्चंस आते हैं, क्योंकि जिसने कालिका चित्र पढ़ा नहीं वो कुछ और बनाएगा, और वैसे ये बनाना बहुत आसान है। देखिए वर्ष दिए गए हैं दो हज़ार, दो हज़ार एक, दो हज़ार दो से लेकर दो हज़ार आठ तक, और उनके मूल्य प्रति किलोग्राम केवल दिए गए हैं। आपको क्या करना है कि नीचे वर्ष लिख लेने हैं। आपने लिख लिए कालिका चित्र हेडिंग डाला और नीचे लिख लिए वर्ष, और उसके बाद में आपने क्या लिखा, उसके बाद में आपने जो मूल्य दिए गए हैं, अगर आप ध्यान से देखें मूल्य, मूल्य जो हैं वो दरअसल चार तीन के ही रेंज में है। तो आप मूल्य कहीं लेंगे तो शुरुआत से ही, तो एक दो तीन चार पाँच ऐसे करके आपने ले लिया। अब इसके बाद में दो में मूल्य कितना है चार, तो आपने दो में सीधे सीधे चार पे यहाँ पे डॉट लगा लिया। फिर उसके बाद में दो हज़ार एक में चार पॉइंट पाँच है, तो चार और पाँच के बीच में यहाँ कहीं चार पॉइंट पाँच होगा, इसके ठीक सामने यहाँ पे आपने एक डॉट लगा लिया।
फिर 2002 में तीन पॉइंट आठ है, तो यहाँ दस खाने होते ही हैं, आठवें खाने के ठीक सामने आपने यहाँ पर एक डॉट लगा लिया 2002 में। ऐसे ही आप ये सारे डॉट्स लगाते चले गए और इनको आपने सीधी रेखा से, फ्री हैंड से नहीं है, ध्यान रखिएगा, कालिका चित्र में आप स्ट्रेट लाइन, सरल रेखा से आप इसे मुड़ते मुड़ते हैं। और ये दरअसल जो प्रदर्शित होगी, ये वाली जो लाइन होगी, यहाँ चार से लेकर के जो लाइन जाएगी, ये इसका औसत मूल्य को प्रदर्शित करती है, ठीक है, ओके। क्योंकि कुछ मूल्य इसके ऊपर हैं, कुछ मूल्य इसके नीचे हैं, तो ये औसत मूल्य है। उपरोक्त चित्र से यह स्पष्ट हो जाता है कि वस्तु का मूल्य विभिन्न वर्षों में अपने औसत मूल्य चार रुपये के प्रति किलोग्राम के आसपास कितना विचलित हो रहा है। ये औसत मूल्य इन्होंने क्वेश्चन में आपको अगर नहीं दिया है तो अगर मान लीजिए कि औसत मूल्य चार हो तो आप जान जाएंगे। अच्छा, औसत मूल्य निकालना है तो निकाल लीजिए इसका, इन सारे पदों का योग, सारे मूल्यों का योग बटे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ये आपके नौ तीन चार, हाँ ये आपके नौ वर्ष हैं, तो इनका योग कर लीजिए और नौ से डिवाइड कर लीजिए तो चार आ जाएगा आपका। जो भी इनका होएगा sigma prices upon N, N कितना है नाइन, तो ये आपका एवरेज प्राइस आ जाएगा जो कि चार होगा। और आप ये देख पा रहे हैं कि चार से अलग-अलग वर्षों में कितना अंतर है। चार से यहाँ पे कुछ ज़्यादा है, यहाँ कम है, यहाँ बहुत कम है और ज़्यादा कम हो गया, फिर एकदम से बढ़ गया। तो कभी चार से औसत मूल्य से किसी वर्ष में ज़्यादा है, किसी वर्ष में कम है। ये चित्रों के माध्यम से अगर मैं आपसे पूछ लूँ किन वर्षों में औसत मूल्य से मूल्य जो है वो ज़्यादा है प्रति किलोग्राम, तो आप तुरंत बता देंगे 2001 में ज़्यादा है, 2005 में ज़्यादा है, 2006 में ज़्यादा है और 2008 में ज़्यादा है, क्योंकि ये दिख रहा है ना इसके ऊपर कब कम कब कम मतलब कम किन किन वर्षों में है, तो आप वो भी बता सकते हैं जो कॉम्बिनेशंस नीचे हैं लाइन के, औसत मूल्य की लाइन के। तो ये एक तरीका है आंकड़ों का चित्र में प्रदर्शन अगर हमें करना हो। देखिए अभी आप रेखा चित्र पढ़ रहे थे, अब आप चित्रों के कुछ और प्रकारों को पढ़ने वाले हैं। जटिल आंकड़े कैसे रेखा चित्रों के माध्यम से आप आपने पढ़ा, अब कुछ और आकर्षक चित्र आप पढ़ने वाले हैं। इनके नाम जान लीजिए, बाकी इनको डिटेल में हम पढ़ेंगे बाद में। एक विमा चित्र, वन डायमेंशनल, टू डायमेंशनल, द्विविमा चित्र, थ्री डायमेंशनल यानी कि त्रिविमा चित्र, मानचित्र या चार्ट भी हम इसे बोलते हैं, इसे कार्टोग्राम बोलते हैं या मैप डायग्राम बोलते हैं। और पिक्टोग्राम यानी कि चित्रलेख आता है, और एक आता है पाई डायग्राम। एग्जामिनेशन में पाई डायग्राम बहुत पूछा जाता है। तो फिलहाल तो हम आज की ये सारी चीज़ें यहीं पे रोकते हैं, बाकी की चीज़ें अगले लेक्चर में कवर की जाएंगी। बहुत बहुत धन्यवाद।